Hello students, I am Pooja miss from Augustus education और आज हम देखने वाले हैं ENGLISH कुमार भारती के यूनिट सेकंड की 2.3 Poem somebodys mother. Somebodys mother का मतलब होता है किसी की माँ। ये Poem Mary Dow Bryan ने लिखी है, जो कि एक मशहूर कवि थी, एक लेखक थी और एक गीतकार थी अपने समय की। Mary Dow Brine ने कई सारी पोएम्स बनाई हैं और वो खास करके बच्चों के लिए ही लिखा करती थी, इसलिए हम उनकी जितनी भी किताबें देखेंगे वो सभी किताबें बच्चों पर ही है। somebodys mother एक ब्यूटीफुल Poem है जो माँ पर लिखी गई है। ये Poem हमें वंडरफुल वैल्यूज सिखाती है देखरेख करने की और किसी अनजान व्यक्ति की परवाह करने की और अपने मन में सबके प्रति दया रखने की। और बस यही कि अगर हम किसी के परिवार वालों की मदद करते हैं तो कभी ना कभी हमारे परिवार वाले लोगों को भी मदद मिलेगी। इस Poem में हम एक औरत की बात करने जा रहे हैं जो किसी की माँ है। तो आइए बढ़ते हैं Poem के तरफ। Poem में पोएट एक औरत की बात कर रही है जो बहुत बूढ़ी थी और उसने फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। उसके बालों का रंग उड़ चुका था और उसके बाल सफ़ेद रंग के हो चुके थे। ठंडी के दिनों की शुरुआत होने की वजह से और ठंडी हवा चलने के वजह से वो बूढ़ी औरत जो किसी कारणवश अपने घर से बाहर निकली थी सड़क पर अकेली, वो ठंड के वजह से कांपने लगती है। इसलिए वो अपने कंधे को थोड़ा सा झुकाकर अपना कुबड़ा निकालकर चल रही होती है। पोएट कह रही है कि जो सड़क थी वो पूरी तरह से सफ़ेद हो गई थी ताज़ा ताज़ा बर्फ़ गिरने के वजह से, और उस बूढ़ी औरत की बहुत ज़्यादा उम्र होने के वजह से उसके पैर धीरे धीरे उठ रहे थे, उसे चलने में समय लग रहा था बर्फ़ पर। अब जैसे ही वो बूढ़ी औरत सड़क के चौराहे पर पहुंचती है, रास्ते पर की भीड़ को देखकर वो कुछ देर के लिए वहीं पर रुक जाती है, जो भीड़ जवान लोगों की है और जो रास्ता पार कर रहे हैं। रास्ते पर की भीड़ उस बूढ़ी औरत को नज़रअंदाज करती है और उस बूढ़ी औरत को सड़क पार नहीं करने देती है, उसे लापरवाही से धक्के मार मार कर सड़क के एक तरफ कर देती है। और इतना ही नहीं, जो भी लोग उस बूढ़ी औरत के पास से गुजर रहे थे वो सब इतने बिजी थे कि सब उसकी चिंता भरी आंखों की झलक को जो मदद मांग रही थी उसे नज़रअंदाज कर रहे थे। अब सड़क के दूसरी ओर का नज़ारा बताया जा रहा है। सड़क की उतरती पर से हंसते खेलते शोर मचाते हुए कुछ बच्चे आते हैं जो बहुत खुशी से उछल रहे थे आज़ादी में स्कूल छूटने की। पोएट कह रहे हैं कि वो खुश मिजाज लड़के धीरे धीरे बूढ़ी औरत के राह में आगे बढ़ रहे थे, किसी भेड़ की झुंड की तरह जो स्वागत कर रहे थे अभी अभी गिरे हुई ठंडी बर्फ़ के ढेर का।
उस बर्फ़ के ढेर को इकट्ठा करके जो सफ़ेद थी और ज़मीन के अंदर तक धंसी हुई थी। अब उसी रास्ते पर बूढ़ी सफ़ेद बालों वाली औरत भी थी जो ये देख रही थी कि बच्चों का झुंड जल्दी जल्दी में उसके पास पहुंच गया था। पर इतने सारे बच्चों में से कोई भी बच्चा उस बूढ़ी औरत के तरफ मदद का हाथ नहीं बढ़ाता है। बूढ़ी औरत कब से वही खड़ी थी और ज़्यादा देर खड़े रहने की वजह से वो और भी ज़्यादा कमज़ोर हो गई थी। वो घबरा रही थी और हलचल करने से डर रही थी क्योंकि बर्फ़ के वजह से रास्ता चिकना हो गया था और उसे डर था कि कहीं वो घोड़ा गाड़ी या पहियों वाली गाड़ी के नीचे ना आ जाए, कहीं गाड़ी उसे अपने पहियों के नीचे कुचल ना डाले। आखिर में एक लड़का निकल कर आता है उस बच्चों की हंसमुख टोली में से जो सभी ग्रुप्स में से सबसे खुश मिजाज लड़का था। वो लड़का उस बूढ़ी औरत के बगल में आकर ठहर जाता है और बड़ी ही धीमी आवाज़ में धीरे धीरे बोलता है बूढ़ी औरत को समझाते हुए कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ अगर आप सड़क पार करना चाहती है तो। ऐसा सुनते ही वो औरत खुश हो जाती है और अपने झुर्रियाँ पड़े हुए कमज़ोर हाथों को उस लड़के के मजबूत जवान बाह पर रखती है। वो लड़का उस औरत को राह बताता है, उसके कांपने वाले पैर के साथ चलते हुए कदम से कदम मिलाकर बिना कोई चोट या हानि पहुंचाए गर्व महसूस करते हुए कि वो किसी के काम आ सका, क्योंकि उसके पैर अभी जवान है, मजबूत है। बूढ़ी औरत को अपनी मंजिल तक पहुंचाकर वो फिर से अपने दोस्तों के पास चला जाता है। किसी की सहायता करके उसका जवान दिल खुश हो गया है और अच्छी से संतुष्ट हो गया है। जब वो लड़का वापस अपने दोस्तों के पास लौट कर आता है तब वो अपने दोस्तों से कहता है, वो औरत भी किसी की माँ है, तुम्हें पता है? अगर कभी मेरी माँ भी बूढ़ी, निर्बल और उदास हुई तो जब उनका प्यारा बेटा उनसे बहुत दूर होगा किसी और शहर में, तब शायद कोई और व्यक्ति भी किसी दिन बिल्कुल इसी तरह मेरी माँ के तरफ अपने मदद का हाथ बढ़ाएगा उनकी मदद करने के लिए। क्या तुम सब समझे? पोएट यहाँ पे बता रही है कि उस दिन वो बूढ़ी औरत जो किसी की माँ थी अपने सिर को नीचे झुकाती है अपने घर में उस रात और भगवान से प्रार्थना करती है कि भगवान हमेशा दया बनाए रखना उस महान लड़के पे जो किसी का बेटा है, जो किसी का गर्व है, जो किसी के चेहरे की खुशी है। तो आइए अब देख लेते हैं पोएटिक डिवाइसेस। Poem के थर्ड और सिक्स स्टांजा की राइमिंग स्कीम है A A B B C C और बाकी के रिमेनिंग स्टांजा की राइमिंग स्कीम है A A B B. First poetic device है सिमिली। सिमिली एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें डायरेक्ट कंपैरिजन की जाती है लाइक या एज वर्ड को यूज़ करके और इसे सिमिलैरिटीज़ बताने के लिए भी यूज़ किया जाता है दो डिफरेंट थिंग्स के बीच। Came happy boys like a flock of sheep line simile है यहाँ पर हैप्पी बॉयज़ को डायरेक्टली कंपेयर किया गया है फ्लॉक ऑफ शीप से लाइक वर्ड यूज़ करके।
नेक्स्ट है एलिटरेशन। एलिटरेशन का मतलब होता है रिपीटेशन होना फर्स्ट कंसोनेंट साउंड का दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स में। Should trample her down in the slippery street line alliteration है। यहाँ पर शुड का, स्लिपरी का और स्ट्रीट वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड स रिपीट हुआ है। His young heart happy and well content line alliteration है। यहाँ पर his word का, हार्ट का और हैप्पी वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड ह रिपीट हुआ है। नेक्स्ट है इन्वर्जन। इन्वर्जन एक टर्म है जिसे यूज़ किया जाता है सेंटेंस में वर्ड्स की नॉर्मल ऑर्डर रिवर्स या इन्वर्ट करने के लिए। Then back again to his friend he went, ये लाइन इन्वर्टेड ऑर्डर में है, करेक्ट ऑर्डर है he then went back again to his friend. At the crowded crossing she waited long line inverted order में है, करेक्ट ऑर्डर है she waited long at the crowded crossing. तो इसी के साथ हमारी Poem फिनिश होती है। आइए अब देख लेते हैं हार्ड वर्ड्स के मीनिंग। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करें। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो मेरी video को ज़रूर लाइक करें और Share करें अपने दोस्तों के साथ और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।